इस साल अब तक भूचपूरिया पावर स्टार पवन सिंग का छट का गाना नहीं आए और बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि क्या इस साल छट का गाना पवन सिंग का आएगा क्योंकि आपने देखा होगा कि खेसारी लाल यादो का एक छट सौंग जो बहुत ही लोगों को पसंद आ रहा है वो 10 मिलियन व्यूज यानि कि उसे अब तक एक करोड लोगों ने देख लिया है और खेसारी हर दूसरे दिन अपना कोई न कोई छट का गाना जरूर लेकर आते हैं लेकिन लोग यही जानना चाहते हैं कि क्या पावल स्टार इस बार अपना छट का गीत लेकर आएगे क्योंकि सामन उनका रहा नवरात्री उनकी रही तो फिर छट जैसे महापर्व पर हर साल पावन सिंग के बहुत बहतरीन सौंग आते हैं और इस बार क्या होगा तो हम आपको बता दे कि इस बार उनके जितने फैंस हैं उन्हें निराश होना पड़ेगा ये बहुत ही पक्की खबर है और ये बहुत ही फोक्ता खबर है कि पवन सिंग का इस बार कोई भी छटका गेत नहीं आ रहा है उसकी वज़े है कि वो लंडन में बिजी हैं अपने फिल्मों की शूटिंग में और आपको जानकर हैरानी होगी कि बहुत ही कम समय में पवन सिंग ने अपनी एक फिल्म की शूटिंग कपलीट कर ली है जिसमें उनके साथ शहर अफसा और मधु शर्मा है साथ ही उस फिल्म के डिरेक्टर है पराग पाटिल जी हाँ आपको ये भी बता दे अब पवन सिंग की दूसरी फिल्म की शूटिंग स्टार्ट होने वाली है वहाँ पर और साथ ही साथ और लेकिन पवन के जितने भी फैंस हैं वो ये जानना चाहते हैं कि क्या पवन सिंग इस बार अपना कोई छटकागी प्ले कर आएंगे क्योंकि उन्हें बहुत ही बेताबी से इंदिजार है तो इसके पीछे रीजन हमने जैसे वीडियो की शुरुआत में ही बताया कि पवन सिंग अपने फिल्मों में बहुत बिजी हैं और उन्हें टाइम नहीं मिल पा रहा है इस बार सभी को निराश होना पड़ेगा पवन स एक दो सौंग की शूटिंग भी लंडन में कम्पलीट कर रहे हैं ताकि उसे आने के बाद यहां रिलीज किया जा सके और अब तैयारी हो रही है पवन की एक बड़ी फिल्म थेटर में रिलीज करने की जी हां इसके लिए हम अपना एक अलग वीडियो बनाएंगे और उसमे भले ही नहीं आये तो पवन के कई अंगिनत गाने छटके हैं उसे सुनकर ही उनके जो फैन से वो मन बहला लेंगे भुझबुरी जगत की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूली है